हेलो दोस्तों, यूनिक न्यू भारती पब्लिकेशन के इस यूट्यूब चैनल पर मैं सनी कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में bihar ITI से जुड़े जो आपके कुछ सवाल हैं उसको लेकर आपके बीच में आया हूं। तो आप इस वीडियोस को पूरी तरीके से देखिएगा, क्योंकि लगातार स्टूडेंट्स के हर माध्यम से कॉल है, मैसेजेस हैं कि बहुत सारे सवाल को लेकर। जैसे कुछ सवाल है, जैसे एक स्टूडेंट है सतीश सिंह, इनका सवाल है कि ऐप पर क्लास कब से चलेगा। दूसरा एक स्टूडेंट है कुमार सूरज, जिनका सवाल है ऐप पर क्या पढ़ाया जाएगा। इसके अलावा कुछ स्टूडेंट हैं रंजन राज, जिनका ये सवाल है कि यूट्यूब पर क्लास कब तक चलेगा। इस तरह से बहुत सारे बहुत सारे सवाल है जो कि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को कंप्लीट तरीके से देखिएगा, जिससे आपके अंदर में भी ये सवाल अगर आता है रिलेटेड टू iti कि किस तरीके से आपको पढ़ाया जाएगा, किस तरीके से तैयारी कराई जाएगी और बहुत सारे सवाल। तो आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहला वीडियो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है सतीश सिंह का, जिनका है ऐप पर क्लास कब से शुरू होगा। तो दोस्त, जैसा कि बताया गया है वीडियो प्रीवियस वीडियो में मैंने भी आपको बताया है और टीचर्स भी आपको जो लगातार बता रहे हैं, जिसकी क्लासेस भी आपकी यूट्यूब चैनल पर ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है, जिसकी जो कि आपकी दो तारीख से स्टार्ट हुई थी, जिसमें आपका प्रीवियस ईयर का डिस्कशन 2021 का कराया जा चुका है। आज भी आपकी क्लास चलेगी जो कि शाम में सवा चार बजे से चलेगा। तो देखिए, इसमें ऐप पर जो आ, क्लासेस है वो सात तारीख से स्टार्ट होगा, जिसमें चैप्टर वाइज आपको पूरी तरीके से पढ़ाया जाएगा, जिस जहां पर आपको सारी चीजें भी मिलेगी, class notes, assignment, PDF, test और बाकी सारी चीजें भी। अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर चलता हूं, जिनका क्वेश्चन है कुमार सूरज का। इनका क्वेश्चन है कि ऐप पर क्या पढ़ाया जाएगा। तो ऐप पर जो आपको पढ़ाया जाएगा उसमें आपको चैप्टर वाइज पढ़ाया जाएगा। चैप्टर वाइज का मतलब ये हुआ कि आपको कॉन्सेप्ट के तौर पे, जैसे MATHS में जो आप अलग अलग चैप्टर्स पढ़ते हैं, जैसे रेशियो पढ़ते हैं, परसेंटेज पढ़ते हैं, या एडवांस का किसी चैप्टर पढ़ते हैं, ट्रिगो पढ़ते हैं, मेंसुरेशन पढ़ते हैं, या SCIENCE के किसी क्वेश्चन को आप पढ़ते हैं, या GK के किसी पोर्शन को पढ़ते हैं, वो सारा आपकी रिवीजन के तौर पे कम ड्यूरेशन में पढ़ाया जाएगा, जिससे आप अपने कॉन्सेप्ट को कम समय में बेहतर कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन लेके चले, वो है रंजन राज का। इनका क्वेश्चन है कि यूट्यूब पर क्लास कब तक चलेगा। तो यूट्यूब पर जो क्लासेज है आपकी वो दो तारीख से स्टार्ट की जा चुकी है, जिसमें आपको प्रीवियस ईयर का डिस्कशन चल रहा है। आज भी आपके डिस्कशन शाम में कराया जाएगा। इसमें जो है iti की जो क्लासेज चल रही है, जो कि यूनिक पब्लिकेशन की जो बुक आती है उस बुक का प्रीवियस ईयर से चल रहा है। इसके अलावा जब सात तारीख से एप्लीकेशन पे क्लासेज चलेगी, उसमें भी आप एक सप्ताह क्लासेज यूट्यूब पर भी देख सकते हैं अपने सेटिस्फेक्शन के लिए। लेकिन वहां पे फर्क आपका ये रहेगा कि सात तारीख तक जो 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 स्टूडेंट जुड़ेंगे उनके लिए फी अलग रहेगा और उसके बाद जो है आपका फी थोड़ा बढ़ सकता है। तो कोशिश कीजिए कि अगर आप भी उसमें जुड़ना चाहते हैं तो सात तारीख से पहले जुड़ते हैं तो आपका थोड़ा पैसा बच जाएगा।
आ, इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है आलोक कुमार का। इनका क्वेश्चन है कि iti के लिए कौन सा बुक सही रहेगा। तो देखिए, iti के लिए सबसे बेहतर अगर बुक की बात करें तो जो आप टेंथ तक अपनी किताबें पढ़ते हैं, चाहे कोई भी कोई भी बुक आपके पास हो, जैसे एनसीईआरटी आपके पास होता है, वो सबसे बेहतर किताब है आपकी iti के लिए भी। इसके अलावा अगर आप ये जानना चाहते हैं कि पिछले किस तरीके के क्वेश्चन iti में पूछे जाते हैं या किस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में आता है, तो इन चीज़ों के लिए जो है हमारे प्रकाशन से एक किताब आती है जो कि आप लोग में से बहुत सारे लोगों के पास शायद होगा भी। आप ये देख सकते हैं मेरे पीछे क्वेश्चन बैंक है। इसी बुक का डिस्कशन यूट्यूब चैनल पर भी कराया जा रहा है। इस बुक की एक और विशेषता, सबसे बड़ी बात क्या है कि इसका जो डिस्कशन आपको यूट्यूब पर मिल रहा है, इससे ये फायदा होगा कि बुक में तो सॉल्यूशन रहता है, डिस्कशन देखने से ये होगा कि आप उससे टीचर से उस समय लाइव जुड़कर पूछ भी पाते हैं, तो ये एक बहुत बड़ा बेनिफिट आपको मिलता है। तो आप इस बुक को भी कंसीडर कर सकते हैं। वैसे अगर आपके पास एनसीईआरटी है तो वो आपके लिए बेहतर है, आप उससे पढ़ सकते हैं। अगर क्वेश्चन बैंक के लिए चाहते हैं कि किस तरीके से आता है तो उसके लिए आप इस बुक को कंसीडर कर सकते हैं। आप लोगों में से बहुत सारे लोगों के पास ये किताब होगा, आप उससे आप तैयारी कर भी रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेके हम चलते हैं कि ये बहुत सारे सवाल, ये जो क्वेश्चन मैं लेके चल रहा हूँ, ये क्वेश्चन बहुत बहुत सारे स्टूडेंट्स का है और बहुत सारे को करने में प्रॉब्लम आ रही है। वो क्वेश्चन जैसे इनका है, ये हिमांशु सिंह का क्वेश्चन है कि ऐप पर एडमिशन कैसे ले और फी कितना रहेगा। तो देखिए, ऐप पर जो एडमिशन लेना है उसकी पूरी प्रक्रिया मैं इस वीडियो में आपको बताता हूं। आप वीडियो को थोड़ा अंत तक देखिएगा, अच्छे तरीके से देखिएगा, जिससे आप इजीली उन चीज़ों में अगर जुड़ना चाहें तो देखकर एडमिशन ले सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। जैसे देखिए मेरे पीछे आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे प्रेजेंटेशन तैयार किया गया है, जिसमें आपको ये बताया गया है कि किस तरीके से आप एडमिशन लेंगे। इसके लिए आप सबसे पहले प्ले स्टोर पे जाइएगा, वहाँ सर्च कीजिएगा यूनिक ज्ञान। यूनिक ज्ञान आप सर्च करेंगे तो ये हमारा एप्लीकेशन आपको ओपन मिलेगा, जिस पर आप देख भी सकते हैं कि आप यहाँ पे दाएं साइड में देखिएगा दस हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट ऑलरेडी इस पे क्लासेस अभी किसी ना किसी एग्जाम के लिए कर भी रहे हैं। तो यहाँ से जाकर आप जो है इंस्टॉल कर लीजिएगा। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ से ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद जो है जो नेक्स्ट स्लाइड आपका ओपन होता है वो ये होता है लॉगिन और रजिस्टर। यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट को कंफ्यूजन होता है कि लॉगिन करना है कि रजिस्ट्रेशन करना है। तो जब आप फर्स्ट टाइम इंटर करते हैं, अगर आपने हमसे पहले किसी भी कोर्स में जुड़े हुए हो तो आपको लॉगिन करना है। अगर आप अगर आप नए स्टूडेंट हैं, फर्स्ट टाइम हमसे जुड़ रहे हैं, तो आपको रजिस्ट्रेशन करना है। अब रजिस्ट्रेशन में क्या भरना है वो आगे की मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से भरी देखिएगा। जैसे देखिए इसमें बताया गया है, इसमें आपका बहुत सारा सेक्शन आता है, जैसे नेम है, ईमेल आईडी है, मोबाइल नंबर है, पासवर्ड है, डिस्ट्रिक्ट है, पिन कोड है। इसके अलावा फिर आपका यहाँ पे व्हाट्सएप नंबर भी आपसे लिया जाता है और भी पिन कोड है और किस चीज़ की तैयारी करते हैं, किस एग्जाम के लिए तैयारी करना चाहते हैं, वो यहाँ से सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पे रजिस्टर करते हैं। यहाँ पे दो तीन जगहों पे स्टूडेंट्स को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम आ रहा है कि ईमेल आईडी का पासवर्ड डालना है क्या यहाँ पर। तो आपको यहाँ पर अपने ईमेल आईडी का पासवर्ड डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप कुछ भी पासवर्ड डाल सकते हैं। सबसे सिंपल है, अगर आपको ईजिली उसको रिमेंबर रखना है तो अपना जो मोबाइल नंबर है आप उसको भी इंटर कर सकते हैं, जिससे वो चीज़ें आपको रिमेंबर करने में आसानी होगी। वैसे इसके जगह पे आप कुछ भी डाल सकते हैं, वो आप कहीं पर नोट करके भी रख सकते हैं। इसके बाद जो है नेक्स्ट जो यहाँ पर स्टूडेंट को ज़्यादा प्रॉब्लम आता है वो आता है कि व्हाट्सअप नंबर और मोबाइल नंबर। तो, तो ये भी डिपेंड करता है आपके ऊपर। अगर आपका ये दोनों नंबर सेम है तो आप उसी नंबर को दोनों जगह पे भर देंगे। अगर आपका अलग अलग नंबर है, व्हाट्सअप नंबर अलग है और फ़ोन नंबर अलग है, तो आप दोनों में अलग अलग भरेंगे। इसके अलावा और भी कुछ प्रॉब्लम है अगर आती है इसके अलावा भी अगर इस फॉर्म को भरने में, तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर, जिसको मैं अंत में आपको बता भी दूंगा, स्क्रॉल भी नीचे हो रहा होगा आपके, उस पर आप जाकर देख भी सकते हैं। इसमें है कि आप यहाँ पे ये करेंगे और उसके बाद जाके रजिस्टर पर क्लिक कर देंगे। रजिस्टर पर क्लिक जैसे ही कर देंगे तो देखिए यहाँ पर सबसे पहला जो पेज ओपन होता है वो ई बुक और पीडीएफ। यहाँ पर यहाँ पर देखिए ये आपका पीडीएफ है जिसमें आप हर चीज़ों का पीडीएफ मिलता है, iti का भी पीडीएफ है, आप अपने ज़रूरत के हिसाब से वहाँ भी देख सकते हैं। अब मैं आगे वैसे इस, इस, इस वीडियो में कोर्स के लिए चलूँ तो आप यहाँ से स्लाइड दाएं साइड में कीजिएगा तो आपका देखिएगा ये स्लाइड ओपन हो जाएगा। ये स्लाइड में आपको क्या करना है कि सबसे ऊपर में Bihar ITI crash course batch one B one, ये फर्स्ट बैच है आपका, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट जो है आपका यहाँ पे ऑप्शन देता है बाय now का, जैसा मेरे पीछे आप देख पा रहे होंगे। इस बाय now पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लासेस, स्टडी मटेरियल सारी चीजें हैं। यहाँ पे भी स्टूडेंट्स को कुछ कंफ्यूजन है कि किस तरीके से मुझे क्लास करना है, कैसे मुझे क्लासेस मिलेगा, कहाँ पे सारी चीजें मिलेगी, पीडीएफ कहाँ मिलेगा, टेस्ट कहाँ मिलेगा, स्टडी मटेरियल कहाँ मिलेगा, तो इन सारी चीजें आपकी इसी जगह पे मिलेगी। जैसे आप देखिए यहाँ पर क्लासेस, स्टडी मटेरियल दो ऑप्शन फिलहाल अभी आपको दिख रहा होगा। वहाँ पे क्लासेस में जो है अपकमिंग क्लासेस, जो जो यूट्यूब पे क्लासेस अभी चल रही है उसको एप्लीकेशन पर भी डाल दिया गया है। आप ऐप से भी क्लास अभी कर सकते हैं या यूट्यूब के माध्यम से भी आप कर सकते हैं। इसके बाद जो ऐप पे चैप्टर वाइज स्टार्ट होगा तो इसी तरह से यहाँ पर आपकी बन जाएगी, जिससे आपके लिए आसान होगा चीज़ों को समझना। इसके अलावा स्टडी मटेरियल भी आप नीचे जाइएगा तो स्टडी मटेरियल भी आपको मिल जाएगा, जिसमें अभी आपकी iti की सिलेबस डाली हुई है, MATHS की भी डाली हुई है, SCIENCE की भी डाली हुई है, GK की भी डाली हुई है। आप वहां से डाउनलोड करके देख भी सकते हैं कि किस किस चैप्टर को आपको iti के लिए इंपॉर्टेंट है और आपको वो पढ़ाया जाएगा। इसके अलावा अगर आगे की मैं बात करूं तो आप यहाँ पर देखिए कि इस तरीके से जब मैं यहाँ पर देखे बाय now पे जैसे ही आप क्लिक कर दीजिएगा तो नेक्स्ट जो आपका स्लाइड ओपन होता है वो ये होता है। यहाँ पर जो है स्टूडेंट को कंफ्यूजन आता है कूपन वगैरह, तो अभी आपको कोई भी कूपन नहीं डालना है, आप सिंपली जो है यहाँ पे बाई पे जाके क्लिक कर देंगे और नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे। जैसे ही आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे भी स्टूडेंट को कुछ जगहों पे प्रॉब्लम आ रहा है। जैसे बहुत सारे स्टूडेंट हो सकते हैं जो कोई भी माध्यम यूज नहीं करते हो, चाहे वो गूगल पे, फ़ोन पे या कोई भी डेबिट कार्ड, एटीएम या फिर कोई भी अन्य माध्यम ऑनलाइन यूज नहीं करते, तो उन स्टूडेंट्स आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको बता दिया जाएगा अगर आप इन चीज़ों को यूज नहीं करते हैं तो आपको किस प्रकार से वो चीज़ें करनी है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ वैसे स्टूडेंट्स के लिए जो ऑनलाइन कोई भी माध्यम से यूज करते हैं, तो वैसे स्टूडेंट्स के लिए जो है, वैसे स्टूडेंट्स के लिए जो ऑप्शन है वो ये है कि आप अपना गूगल पे या फ़ोन पे कोई भी चीज़ यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट करने के बाद जो है रजिस्ट्रेशन करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद जो है यहाँ पे गूगल पे या फ़ोन पे, पेटीएम जो भी आप यूज करते हैं उसको आप सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद जो है आप वहाँ पे पेमेंट कर देंगे। सिंपली आपका वो गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम वगैरह ओपन हो जाएगा। उसके बाद आप ये जानना चाहते हैं कि मेरा एडमिशन हुआ या नहीं, ये देखना चाहते हैं। इसको देखने के लिए कुछ नहीं करना है, आपको वापस से एप्लीकेशन ओपन करनी है। एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आप डैशबोर्ड में जाइएगा। डैशबोर्ड में देखिएगा आपको सबसे ऊपर में ही आपको दिख जाएगा। जैसे देखिए ये सारी कोर्सेज अगर एक व्यक्ति का परचेज किया हुआ है जिसका स्क्रीनशॉट अभी लगा हुआ है, तो इन ये सारी चीजें दिख रही है। आप में क्या दिखेगा, आप जब डैशबोर्ड पे क्लिक कीजिएगा तो आपका जो कोर्स परचेज किया हुआ है सिर्फ iti का, वो आपको यहाँ पर शो करेगा। ठीक है, तो यहाँ से आप ये देख पाइए, अगर आपका वहाँ पे वो शो करता है मतलब आपका एडमिशन हो चुका है, आप सात तारीख से क्लास करने के लिए एलिजिबल हो चुके हैं। इसके अलावा अगर फिर भी कोई दिक्कत आता है तो आगे मैं हेल्पलाइन नंबर भी आपको दिखा दूंगा, आप वहां से जो है हेल्पलाइन नंबर भी देख सकते हैं। इसके अलावा जैसे मैंने शुरू में भी आपको बताया, जो क्लासेस आपको मिल रही है यूनिक ज्ञान ऐप पर, उसमें आपको रोजाना तीन घंटे LIVE CLASS चलेगी। यहाँ पर एक स्टूडेंट्स के और भी सवाल है कि टाइमिंग को लेके टाइमिंग क्या रहेगा, तो देखिए टाइमिंग भी जो है वो अभी जो यूट्यूब पे क्लास चल रही है समय शाम में सवा चार से सात बजे तक मोस्ट प्रोबेबली वही टाइम रहेगा। लेकिन अगर स्टूडेंट्स की एक कुछ वैसे स्टूडेंट्स हैं जिनका कॉल है कि सर सुबह में बैच अगर आता तो बेहतर होता, तो एक वोटिंग भी रखा जाएगा आप लोग के लिए, जो स्टूडेंट्स हमसे एप्लीकेशन पे जुड़े हुए हैं आप लोग से पूछा जाएगा, वोटिंग रखी जाएगी। अगर वोट सुबह को लेके ज़्यादा रहेगा तो आप लोग की बैच सुबह कर दी जाएगी, वरना फिर शाम में इसी समय पे रहेगा। ठीक है, अगर आगे बात करें क्लासेस में क्या-क्या मिलता है, तो LIVE CLASSES मिलेगी, assignment, notes, PDF, test. Test भी आपका प्रत्येक शनिवार को कराया जाएगा। मंडे टू फ्राइडे आपकी क्लास चलेगी और संडे को क्लास आपका ऑफ रहेगा। इसके अलावा मैं अगर आगे बात करूं तो जो है आपका हेल्पलाइन नंबर जो है यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपका जो है लास्ट में जो है हेल्पलाइन नंबर भी आपका दिया हुआ है। वैसे मैं इसको एक बार आपको लिए बोल भी देता हूँ, आपका हेल्पलाइन नंबर है eight four three four eight nine seven five eight two. ये आपका हेल्पलाइन नंबर है, इस पर आप कभी भी कॉल या WhatsApp कर सकते हैं। आ, कोई भी इसके अलावा अगर प्रॉब्लम आती है रिगार्डिंग क्लासेस की तो आप देख सकते हैं। अंत में बस इतना बोलूँगा कि ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि iti तैयारी करना है या उसको एंट्रेंस एग्जाम निकालना है तो आपको एडमिशन लेके ही पढ़ाई करना होगा, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। अगर आपको लगता है कि सिर्फ बुक पढ़ने से या फिर चीज़ें करने से आपकी iti एंट्रेंस एग्जाम निकल सकती है, तो आप सिर्फ वो बुक लेकर या फिर एनसीईआरटी पढ़कर भी निकाल सकते हैं। लेकिन टीचर्स की गाइडेंस के साथ अगर आप पढ़ते हैं तो ये बेहतर होता है कि स्टूडेंट्स के लिए कि क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, ये चीज़ें आप समझ सकते हैं, तो ये आपको हेल्प मिलेगा। आ, बाकी वो आपके ऊपर है कि आप उसमें आ, किस तरीके से जुड़ते हैं, पर अगर जुड़ना चाहते हैं तो कोशिश कीजिएगा कि सात तारीख से पहले जुड़िएगा, जिससे ये होगा कि लाइव क्लासेस नहीं छूटेगी। लाइव क्लासेस नहीं छूटता है तो स्टूडेंट्स के लिए होता है कि चीज़ें पूछ पाते हैं, वरना बाद में क्या होगा फिर आप रिकॉर्डेड देख पाइएगा। तो आशा करते हैं कि वीडियो के माध्यम से आप पूरी चीज़ों को समझ पाए होंगे कि किस तरीके से आपको iti के क्रैश कोर्स में एडमिशन लेना है। इसके अलावा लास्ट में बस एक क्वेश्चन को इस वीडियो में मैं और लूंगा। आ, ये क्वेश्चन शालिनी कुमारी का है कि क्लासेज जो है वो कब तक चलेगा, जो एप्लीकेशन का क्लासेज है वो कब तक चलेगा, कब तक हमें ये क्लासेज मिलेगी। तो देखिए क्लासेज जो है वो लगभग आपका तीन महीने के आसपास क्लासेज चलेगी, जब तक आपकी एग्जाम होगी उसके थोड़ी पहले समाप्त किया जाएगा, दस दिन पहले, जिससे उसके बाद आप थोड़ी दिन रिवीजन कर पाइएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं आपके जो कुछ सवाल को आज इस वीडियो के माध्यम से मैंने लिया। आशा करते हैं कि जो जो आपके मन में कुछ सवाल आए होंगे, कुछ वैसे क्वेश्चन जो ज़्यादातर बच्चों के स्टूडेंट्स के कॉल थे उनको मैंने आज पिक किया है। अगले वीडियो में अगर और भी आपके कुछ सवाल है तो आप उसको कमेंट में हमें पूछिए, मैं कोशिश करूंगा कि उस, उसको भी आप लोगों के लिए लाऊं बीच में। और तो आज के वीडियो को हम यहीं तक रखते हैं, आ, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। धन्यवाद।